बात है 27 जून साल 2016 की, जब गुजरात के सूरत शहर का एक पॉश इलाका पार्ले पॉइंट एक महिला की दर्दनाक चीख से दहल उठता है। उस महिला की चीख को सुनते हुए जब आस पड़ोस के लोग उस महिला के घर पर पहुंचते हैं तो वहां का नज़ारा देखकर सबके होश उड़ जाते हैं। उस महिला के घर का बेडरूम पूरी तरह से खून से तरबतर था। कमरे में एक एक दीवार पर खून के छींटे दिखाई दे रहे थे। उसी बेडरूम के फर्श पर पड़ी थी उस महिला के जवान पति की खून से सनी हुई लाश। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Dark Crimes। आज के इस वीडियो में हम एक ऐसी पुलिस तफ्तीश के बारे में बात करने वाले हैं जिसमें पुलिस ने बिना कोई सबूत और गवाह के सिर्फ एक बयान की बदौलत कातिल को पकड़ा और उसे जेल के सलाखों के पीछे भेजा। पर इस केस की लेटेस्ट डेवलपमेंट काफ़ी निराशाजनक और हमारे न्यायपालिका पर सवाल उठाने वाली है, जिसे हम वीडियो के अंत में देखेंगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं। इस पूरी कहानी के तीन मुख्य किरदार हैं और पूरी कहानी इन्हीं के इर्द गिर्द घूमती है। Dishit Zariwala सूरत के नामी कपड़ों के व्यापारी में से एक था। सिर्फ 25 साल की उम्र में उसके पास अपना खुद का बिजनेस और करोड़ों की प्रॉपर्टी थी। दो साल पहले ही दिशित की शादी वेल्सी नाम की एक लड़की से हो गई थी, जो कि हमारी कहानी का दूसरा किरदार है। वेल्सी के साथ शादी करने के कुछ ही महीनों में वेल्सी प्रेग्नेंट हो गई और एक बच्चे की मां भी बन गई। सब कुछ सही चल रहा था, तभी एक दिन 27 जून की रात को जब दिशित और वेल्सी अपने एक रिलेटिव के घर से डिनर करके वापस लौट ही रहे थे कि दिशित की हत्या हो गई। वेल्सी की चीखें सुनकर उसके घर आए हुए पड़ोसियों ने पुलिस को बुलाया। पुलिस जब दिशित के बंगलों में पहुंची तो देखा कि बंगलों का सारा सामान इधर-उधर पड़ा हुआ था, सभी अलमारियां खुली पड़ी थी। दिशित के बेडरूम की फर्श पर लहूलुहान दिशित की लाश पड़ी हुई थी और दिशित की बीवी वेल्सी बेइंतहा रोए जा रही थी। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे किसी ने दिशित को मार के घर का सारा सामान चोरी कर लिया हो। पुलिस ने अब अपनी तफ्तीश शुरू की। इस पूरे केस में पुलिस के पास अपनी तफ्तीश शुरू करने के लिए भी कोई मुद्दा नहीं था। जिस वक्त दिशित की हत्या हुई उस वक्त पूरे घर में पति पत्नी और डेढ़ साल की बेटी के अलावा और कोई भी नहीं था। दिशित की डेढ़ साल की बेटी तो कुछ बता नहीं सकती थी, जबकि दिशित की पत्नी वेल्सी का रो रो के बुरा हाल हो रखा था। वो बार बार रोते रोते बेहोश हो जाती थी। और जाहिर सी बात है, जिस महिला के सुहाग की इतनी छोटी सी उम्र में इतनी बेरहमी से हत्या की गई हो, उसकी दिमागी हालत का अंदाज़ा आप लगा ही सकते हो।
जैसे तैसे करके पुलिस ने वेल्सी से शुरुआती बयान लिया। वेल्सी ने अपने बयान में पुलिस को बताया कि 27 जून की रात साढ़े नौ बजे दिशित और वेल्सी अपनी डेढ़ साल की बेटी के साथ अपने किसी रिलेटिव के डिनर से वापस लौट रहे थे। उस दिन पूरे घर में इनके अलावा और कोई नहीं था। दिशित के माँ बाप अपने किसी रिश्तेदार से मिलने अमेरिका गए हुए थे। दिशित और वेल्सी का बेडरूम बंगलों के ऊपर के हिस्से में था। अपने बेडरूम में जाकर दिशित ने देखा कि वो पार्किंग गराज की लाइट बंद करना तो भूल ही गया था। दिशित वापस लाइट बंद करने के लिए नीचे गया। जब काफ़ी देर बाद भी दिशित वापस नहीं लौटा तो वेल्सी ने उसे बेडरूम से ही आवाज़ लगाई। दिशित ने वेल्सी को जवाब तो दिया, पर उसके बाद भी वो काफ़ी देर तक वापस नहीं आया। वेल्सी ने दिशित को बुलाने के लिए जैसे ही अपने बेडरूम का दरवाज़ा खोला तो देखा कि तीन नकाबपोश गुंडे दिशित के गले पर चाकू रखे हुए बेडरूम की ओर आ रहे थे। ये गुंडे चाकू की नोक पर दिशित को ऊपर लेकर आए। फिर इन्होंने वेल्सी के बदन के सारे जेवर और कीमती चीज़ें उतरवा ली और वेल्सी को अपनी डेढ़ साल की बेटी के साथ बाथरूम में बंद कर दिया। जब काफ़ी समय के बाद भी किसी ने बाथरूम का दरवाज़ा नहीं खोला तो वेल्सी ने खिड़की का ग्लास तोड़ा और मदद के लिए आवाज़ लगाई। वेल्सी की चीखें सुनकर आस पड़ोस के लोग घर में आए, तब तक गुंडे वहां से भाग चुके थे। पड़ोसियों में से किसी ने बाथरूम का दरवाज़ा खोला तो वेल्सी बाथरूम से बाहर आ सकी। बाथरूम से निकलते ही उसने अपने पति की लहूलुहान लाश देखी और रोने लग गई। तब तक पड़ोसियों ने पुलिस को भी बुला लिया था। पुलिस ने वेल्सी के बयान को आधार बनाकर अपनी छानबीन शुरू की, पर पुलिस के पास अभी तक कातिल का कोई सुराग तक नहीं था। अपनी तफ्तीश करते हुए पुलिस ने वेल्सी के बयान से ही कुछ ऐसी चीज़ें ढूंढ निकाली जिसके बाद पुलिस के सामने कातिल का चेहरा अपने आप खुल गया। वेल्सी के बयान से पुलिस ने छह ऐसी चीज़ें ढूंढ निकाली जिसने खुद वेल्सी को शक के कटघरे में खड़ा कर दिया। जिस दिन ये वारदात हुई उस दिन दिशित का पूरा परिवार सूरत से बाहर था। पूरे घर में सिर्फ दिशित, वेल्सी और उनकी डेढ़ साल की बेटी ही थी। पुलिस के सामने सबसे पहला सवाल ये था कि इन गुंडों को कैसे पता चला कि आज घर में कोई मौजूद नहीं होगा। और तो और उन गुंडों ने दिशित को पार्किंग गराज में मारकर ही क्यों नहीं लूट लिया, जबकि दिशित के पास उस वक्त डायमंड रिंग, हाथ में कड़ा, सोने की चैन, अपना पर्स और महंगा मोबाइल फ़ोन तक था।
वेल्सी ने अपने बयान में बताया कि बेडरूम तक आने के बाद दिशित ने देखा कि वो पार्किंग गराज की लाइट बंद करना भूल गया था, इसलिए वो वापस लाइट बंद करने नीचे गया। अपनी जांच में पुलिस ने पाया कि पार्किंग गराज की लाइट की एक स्विच दिशित के बेडरूम में भी थी। वो अपने बेडरूम में रहकर भी लाइट बंद कर सकता था, तो फिर वो नीचे क्यों गया? पुलिस ने अपनी तफ्तीश में ये भी पाया कि उस रात दिशित के बंगलों में किसी की भी फोर्सफुल एंट्री नहीं हुई थी। घर के सारे दरवाजे सलामत थे। इसका मतलब ये था कि लुटेरे बंगलों में ज़बरदस्ती नहीं घुसे थे, बल्कि किसी ने उन्हें अंदर आने दिया था। लुटेरे अगर चोरी ही करने आए थे तो उन्होंने दिशित की सारी कीमती चीज़ों को क्यों छोड़ दिया? दिशित के हाथ का कड़ा, सोने की चैन, डायमंड रिंग और मोबाइल फ़ोन चुराए बिना ही भाग गए।
क्या गुंडा बनेगा रे तू?
वेल्सी के बयान के मुताबिक जब उसने अपने बेडरूम का दरवाज़ा खोला तो गुंडे दिशित के गले पर चाकू रखे हुए ऊपर आ रहे थे और दिशित और गुंडों के बीच हाथापाई तक हुई थी। पर पुलिस ने दिशित की डेड बॉडी को देखा तो दिशित का चश्मा अभी तक वैसे का वैसा ही पड़ा था। अगर इनके बीच थोड़ी सी भी हाथापाई हुई होती तो दिशित का चश्मा कहीं ना कहीं तो गिर गया होता। वेल्सी के बयान के मुताबिक उस रात तीन गुंडे उनके घर में घुसे थे, पर पुलिस ने जब आसपास के सीसीटीवी फुटेज खंगाले तो हर फुटेज में सिर्फ दो ही गुंडे दिखाई दिए। जब लुटेरे दो ही थे तो वेल्सी ने तीन का झूठ क्यों बोला? अब पुलिस के पास हर जायज़ वजह थी वेल्सी को धरने की। दिशित की हत्या के चार दिन बाद आखिरकार पुलिस ने वेल्सी को एक अपराधी के तौर पर पकड़ा और अपनी पूछताछ शुरू की। शुरुआत में तो वेल्सी वही अपने पुराने बयान पर अड़ी रही, पर जब पुलिस ने कुछ सख्ती दिखाई तो आखिरकार वेल्सी टूट गई और उसने पूरी कहानी बताई। दरअसल वेल्सी अपनी शादी से पहले ही सुकेतु नाम के एक लड़के से प्यार करती थी और यही सुकेतु हमारी कहानी का तीसरा किरदार है। दोनों एक दूसरे से प्यार तो करते थे, पर एक दूसरे से शादी नहीं कर पाए। इसकी एक वजह शायद ये भी थी कि दोनों एक दूसरे के दूर के रिश्तेदार भी थे। वेल्सी की शादी दिशित से हो गई और सुकेतु ने भी किसी और से शादी कर ली, पर दोनों का रिश्ता शादी के बाद भी चलता रहा। दोनों मौका मिलते ही कभी-कभार एक दूसरे से मिल लिया करते थे। वेल्सी दिशित के साथ शादी के बाद खुश नहीं थी। वो दिशित को छोड़कर सुकेतु से शादी करना चाहती थी, पर दिशित शहर के नामी अमीरों में से एक था। उसके पास करोड़ों की प्रॉपर्टी थी। वैसे में अगर वेल्सी दिशित से तलाक ले लेती तो उसे दिशित की प्रॉपर्टी में से कुछ नहीं मिलता।
आखिरकार वेल्सी ने अपने पुराने आशिक सुकेतु के साथ मिलकर दिशित को अपने रास्ते से हटा देने का प्लान बना लिया। प्लान के मुताबिक इन लोगों ने दिन भी ऐसा चुना जिस दिन घर के सारे लोग बाहर गए हुए थे। डिनर से वापस लौटते हुए वेल्सी ने जानबूझकर बंगलों का दरवाज़ा थोड़ा सा खुला छोड़ दिया। तय किए गए वक्त पर वेल्सी का आशिक सुकेतु अपने साथ अपने ड्राइवर को लेकर आया। ये लोग अपने साथ रेनकोट, मास्क, मिर्ची पाउडर और छुरी जैसा हथियार तक लेके आए थे। आते ही लोग सीधा दिशित के बेडरूम में घुस गए और बेड पर लेटे हुए दिशित पर चाकू से वार करने लगे और तब तक मारते रहे जब तक दिशित की मौत हो गई। सबसे बड़ी हैरत अंगेज बात ये थी कि जब सुकेतु और उसका पार्टनर दिशित को मार रहे थे, तब वेल्सी खुद अपने डेढ़ साल की बेटी को हाथ में लेकर वहीं पर खड़ी सब कुछ देख रही थी और तब तक देखती रही जब तक दिशित पूरी तरीके से मर गया। जब इन लोगों को कंफर्म हो गया कि दिशित की मौत हो चुकी है, इसके बाद इन लोगों ने घर का कुछ कीमती सामान ले लिया और फर्नीचर इधर उधर कर दिया ताकि पूरा मामला चोरी और मर्डर का लगे। सुकेतु और उसके ड्राइवर के जाने के बाद वेल्सी ने अपने बाथरूम का शीशा तोड़ा और चिल्लाने का नाटक करने लगी। दिशित की हत्या के चार दिन बाद पुलिस ने वेल्सी, सुकेतु और उसके ड्राइवर को गिरफ्तार किया। चार दिन से जिस महिला को लोग बेचारी समझकर उस पर तरस खा रहे थे, जो बार बार रोते रोते बेहोश हो जाती थी, उसी महिला को अब लोग कातिल की नज़र से देखने लगे। पुलिस ने तीनों कातिलों को कोर्ट में पेश तो किया, पर पुलिस के पास इन लोगों के खिलाफ कोई पुख्ता सबूत नहीं था। सिर्फ अपनी थियरी थी जिसे पुलिस कोर्ट में प्रूव नहीं कर पाई। तीन साल जेल में बिताने के बाद साल 2020 में कोर्ट ने तीनों कातिलों को बेनिफिट ऑफ डाउट की बुनियाद पर रिहा कर दिया। हालांकि सूरत पुलिस ने इस फैसले के खिलाफ हाईकोर्ट जाने का फैसला तो कर लिया है, पर आज तक बात वही की वही है और यही चीज़ हमारी न्यायपालिका पर उंगली उठाने वाली है। आपको क्या लगता है, क्या वेल्सी ने ही अपने पति को मारकर सज़ा से बच गई या कोई और खेल कर गया? अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को यहाँ तक देखा तो लाइक कीजिए ताकि हम और भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस बना सके। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आपको अनुराधा के कत्ल का ये वीडियो भी पसंद आएगा, जिसे अपने ही पति ने बड़ी ही चालाकी से मौत के घाट उतार दिया था।